दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब ज़रूर करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। हेलो दोस्तों, आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही बढ़िया वाली chicken biryani. ये बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल बनती है और इस रेस्टोरेंट स्टाइल बनाने के लिए सारे राज मैं आपको आज बताऊंगी। इसे बनाने के लिए सबसे पहले हमने चिकन लिया है एक किलो। इसे धो के मैंने अच्छे से साफ़ कर लिया है और चिकन को सबसे पहले हमें मैरिनेट करना है तो मसाले ले लेते हैं। एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर लिया है, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर लिया है, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर और स्वाद के अनुसार हम इसमें नमक डालेंगे। आधा चम्मच काली मिर्च पाउडर लिया है। अब इन मसालों को हम चिकन में मिक्स कर देते हैं। इसके साथ ही हमें इसमें डालना है एक चम्मच जिंजर गार्लिक का पेस्ट और और हम डालेंगे इसमें नींबू। तो मैंने आधा नींबू लिया है, आधा नींबू का रस नीचो के ले लेते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स करें और हमारे चिकन को हमें मैरिनेट करके रख देना है। तो कम से कम इसे 30 मिनट यानी कि आधे घंटे तक मैरिनेट करना है। मैरिनेट करने से नींबू और मसाले का जो टेस्ट है वो भी चिकन में अच्छे से पकड़ता है और जो हमारा चिकन है वो थोड़ा सॉफ्ट भी हो जाता है। अब इसे हम आधे घंटे के लिए रख देते हैं। अब चावल तैयार करते हैं तो मैंने दो कप बासमती राइस लिया है, इसे अच्छे से धो के क्लीन किया है। अब इसे हमें भिगो के 30 मिनट के लिए रखना है। 30 मिनट कम से कम बासमती राइस को भिगो के रखना है। और साथ ही हमें चाहिए एक कप दूध। तो दूध में मैंने थोड़ा सा केसर डाला है, उसे मिक्स करके आप इसे भी साइड में रख दें। अब हमने जो मैरिनेट करके रखा चिकन है उसे हमें कुक करना है। तो मैं उसे प्रेशर कुकर में डाल देती हूँ और इसे हम, हमें कम से कम तीन कप पानी डालना है। तीन कप पानी डालने से क्या होगा कि हमें कम से कम चार कप जो है चिकन का स्टॉक मिलेगा। दोस्तों, हम इसे डायरेक्ट भी कुक कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे एक स्पेशल टिप आपको बताती हूँ कि जो राइस है जब हम वो चिकन के स्टॉक में बनाएंगे तो उसका बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा और वही उसके जो है chicken biryani की जो है एक मेन टिप है, तो वो आप ध्यान ज़रूर रखें। तो हमने इसमें अब तीन कप पानी डाल दिया है और इसे बंद करके फुल आंच पे यानी कि तेज़ आंच पे हम एक ही विसल बजाएंगे। हमें चिकन को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है, सिर्फ एक विसल लेना है क्योंकि हमें स्टॉक चाहिए। अब हमारा जो चावल है वो अच्छे से भीग चुका है, पानी हमने निकाल दिया है। अब हम कुछ खड़े मसाले ले लेते हैं। तो दो छोटी इलायची ली है, दो छोटे टुकड़े दालचीनी के और एक मैंने स्टार लिया है, दो तेज़पत्ता लिया है और तीन से चार मैंने लौंग ली है, चार से पाँच मैंने हरी मिर्ची ली है। अब देखिए कि हमारा चिकन जो है वो तैयार हो चुका है, एक विसल बज गई है। हाँ देखिए बढ़िया एकदम से पानी इसका जो है अलग हो गया है। अब हम पानी को सेपरेट कर देते हैं। हमने इसे अलग बर्तन में निकाल लिया। ये कम से कम चार कप पानी आपको मिल जाएगा क्योंकि तीन कप हमने डाला है और एक कप कम से कम चिकन से निकलेगा। तो ओवरऑल हमारे पास चार कप पानी है। अब हमने पैन में एक टेबलस्पून ऑयल ले लेते हैं। जो हमारे खड़े मसाले हैं वो हम इसमें डाल देंगे। इसके साथ ही हम जो हरी मिर्चें थी वो भी डाल देंगे।
और इसमें दोस्तों मैं एक आधा प्याज डाल रही हूँ, तो उसको मैंने स्लाइसेस के तौर पे काटा है और वो आधा प्याज भी इसमें डालेंगे। अच्छे से इसे मिक्स करके हल्का सा हमें इसे फ्राई करना है। थोड़ा सा जो प्याज है वो चेंज हो जाए कलर में, नहीं पकाना है। एक चौथाई चम्मच मैंने इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट भी डाला है। ये चीज़ हम चावल बनाने के लिए कर रहे हैं, यानी कि जो बिरयानी का राइस है उसमें बढ़िया सी खुशबू, स्वाद, टेस्ट आने के लिए हम ये तैयारी कर रहे हैं। अब एक चौथाई चम्मच मैंने इसमें हल्दी पाउडर भी डाल दिया है। अब हमारा जो चिकन का स्टॉक है वो हम इसमें डालेंगे। तो जैसा मैंने आपको कहा कि ये चार कप पानी है और दोस्तों हमने दो कप राइस भिगोए हैं, तो दो कप के लिए ये चार कप पानी हमने लिया है। अच्छे से इसे मिक्स करें और स्वाद के अनुसार थोड़ा सा अगर नमक चाहें आप और ऐड कर लें, क्योंकि चिकन के स्टॉक में भी नमक होता है, तो थोड़ा सा ध्यान रखें, सावधानी से ही ऐड करें। अब जैसे इसमें हल्का सा उबाल आने लगेगा हम इसमें चावल मिक्स कर देंगे। अब इसे मीडियम आंच पे हमें इसे ढक के पकाना है। तो मीडियम आंच पे हम इसको अच्छे से ढक देंगे और इसे कम से कम सात से आठ मिनट के लिए रखेंगे, हमारे चावल बिल्कुल तैयार हो जाएंगे। अब हम चिकन के लिए मसाला तैयार करते हैं। तो मैंने दो चम्मच धनिया पाउडर लिया है, एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर, एक चम्मच लाल मिर्च पाउडर, एक चम्मच बिरयानी मसाला लिया है। अगर ना हो तो आप गरम मसाला भी ले सकते हैं। आधा चम्मच जीरा पाउडर और एक टेबलस्पून मैंने इसमें जिंजर गार्लिक का पेस्ट रखा है। एक टेबलस्पून मैंने इसमें मिंट का पेस्ट, यानी कि धनिया पुदीना जब है उसका पेस्ट। आधा कप मैंने फ्राई किए हुए प्याज रखे हैं। तीन प्याज को मैंने स्लाइस में काटा है, मीडियम साइज़ के प्याज लिए हैं मैंने। दो टमाटर लिए हैं, उन्हें भी मैंने बारीक काट लिया है। अब सबसे पहले हम बड़ा पैन लेंगे, उसमें हम दो टेबलस्पून ऑयल ले लेंगे। सबसे पहले हम इसमें डाल रहे हैं जो हमारा अदरक लहसुन का पेस्ट है उसे डाल देंगे और इसके साथ ही हम इसमें डाल देंगे मिंट का पेस्ट। इस तरह से आप अच्छे से मिक्स कर दें और हल्का सा उसे तेल को फ्राई होने दें। अब हम इसमें डालेंगे हमारे स्लाइस किए हुए प्याज। तो मैंने प्याज को बहुत पतला सा किया है ताकि अच्छे से हमें इसे फ्राई करना है। इसका रंग एकदम गोल्डन ब्राउन हो तब तक हमें इसे पकाना है। तो इसे अच्छे से फ्राई करें आप और स्वाद के अनुसार इसमें आप नमक भी ऐड कर दें। मीडियम टू स्लो आंच पे आप प्याज को पकने दें और अच्छे से ब्राउन हो तब तक आप इसे चलाते रहें। तो उसके लिए हमें थोड़ी देर इसे ढक के रखना पड़ेगा। तो अच्छे से मिक्स करने के बाद आप इसे पाँच मिनट के लिए ढक दें।
मीनवाइल हम देख लेते हैं हमारे चावल तैयार हो चुके हैं या नहीं। तो हल्का सा उसमें ऑलरेडी रेडी हो चुका है तो गैस ऑफ़ कर दें। यहाँ पे हमारे प्याज भी रेडी हो गए, आप देख सकते हैं काफ़ी अच्छा मैंने डार्क ब्राउन किया है, उसी तरह से आप भी करके लें, क्योंकि प्याज जितने अच्छे फ्राई होते हैं उतना ही बिरयानी का टेस्ट अच्छा आता है। अब हमने इसमें जो हमारे मसाले हमने लेके रखे वो ऐड कर दिए हैं। अब मसाले को अच्छे से भूनना है। तो कम से कम दो से तीन मिनट आप इसे भूनते जाइए, अच्छे से भूनना है मसाला। आँच को आप मीडियम टू स्लो रखिए, ज़्यादा तेज़ नहीं रखें, क्योंकि हमें जितना अच्छा से हमारा मसाला भुनेगा उतना ही हमारे जो ग्रेवी है उसमें टेस्ट आएगा। तो आप इसे अच्छे से भूनें और उसके साथ ही आप इसमें डाल दें अभी एक चौथाई कप पानी। आप देख सकते हैं मसाला हमारा थोड़ा सा ड्राई दिख रहा है, जैसे ही ये पानी जाएगा वो मसाला एकदम बढ़िया सा स्मूथ हो जाएगा। तो मसाले को स्मूथ बनाने के लिए हम इसमें थोड़ा सा पानी डाला है। देखिए एकदम से हमारा मसाला स्मूथ हो गया। अब हम इसमें मिला देंगे टमाटर। जो हमने टमाटर काट के रखे हैं वो आप इसमें मिला दें। टमाटर डालने के बाद अच्छे से मिक्स करें और हमें टमाटर को पकाना है, अच्छे से पकाना है जब तक मसाला अच्छे से पक ना जाए, कढ़ाई छोड़ने लगे और तेल निकल ना जाए, तब तक हमें इसे अच्छे से पकाना है। तो इसलिए फिर से हम पाँच मिनट के लिए इसे ढक देते हैं। पाँच मिनट बाद आप जब देखेंगे तो देखेंगे कि हमारा जो मसाला है वो काफ़ी अच्छे से भुन चुका है और देखिए एकदम की बढ़िया स्मूथ ग्रेवी तैयार दिख रही है। अब हम इसमें हमारा जो पका हुआ चिकन है वो डाल देते हैं। तो इसे डाल के आप अच्छे से मिक्स करें और चारों तरफ से जो चिकन है वो बढ़िया से कोट हो जाना चाहिए ताकि मसाले की जो टेस्ट और फ्लेवर है वो अच्छे से चिकन में आ जाए। अब इसे हमें ढक देना है और पाँच मिनट के लिए पकाना है। दोस्तों आपको याद होगा हमने विसिल सिर्फ एक ही लगाई थी, तो अब कम से कम पाँच से छः मिनट लगेंगे इसे पकने में। तो अच्छे से इसे ढक दें। अब देखिए पाँच मिनट बाद देखेंगे तो आपका जो चिकन है वो ऑलमोस्ट पक चुका है, काफ़ी अच्छा बढ़िया दिख रहा है। और एक बार आप देख लें कि अच्छे से पक चुका है तो उसे एक बार अच्छे से मिक्स करें ताकि जो मसाले हैं पूरी तरह से एक दूसरे में मिक्स हो जाए। अब हम इसमें डाल देते हैं आधा नींबू और थोड़ा सा कटा हुआ हरा धनिया। तो बस दोस्तों chicken biryani के लिए जो चिकन का मसाला है या चिकन ग्रेवी है वो तैयार हो चुकी है। तो अब हम क्या करेंगे कि इसमें से आधा चिकन निकाल लेंगे, क्योंकि हमें अब दम करना है इसे, तो हम इसमें से आधा चिकन निकाल लेते हैं। इसे बीच में इस तरह से सेंटर में रख लें और जो हमारे चावल हैं उन्हें अच्छे से मिक्स करें ताकि वो खुल जाए। आप देख सकते हैं एकदम खिले खिले चावल हैं हमारे। तो अब इन्हें चावल को हम इसके ऊपर डालना है। अब इसे अच्छे से इसको कोट कर दें, कवर कर दें। उसको हम दम करना है तो हम इसे बढ़िया से कवर कर देते हैं। तो चावल भी अब आधे ही लें, आधे चावल डाल के उसको अच्छे से कवर कर दें। अब हम इसमें डालेंगे कटा हुआ हरा धनिया।
अगर आपके पास पुदीना है तो आप पुदीना भी ऐड कर सकते हैं। तो इस तरह से हमने धनिया डाला है। एक से दो चम्मच हम देसी घी डालेंगे। और हमने जो भिगो के जो केसर भिगो के दूध रखा है, वो आधा कप दूध इसमें डाल देंगे। हमने एक कप दूध रखा है, आधा कप पहले हम डालेंगे। अब बचा हुआ जो है हमारा तले हुए प्याज, वो प्याज इसमें डाल देंगे। उसके बाद हम सेकेंड लेयर बनाएँगे। तो हमने जो चिकन मसाला बाहर निकाल के रखा था, उसे डाल देते हैं। उसे भी अच्छे से इस पर फैला दें। अब इसी तरह से हम दूसरा कोट करेंगे, यानी कि दूसरी लेयर लगाएँगे। तो इसके बाद दोबारा से आप जो बचा हुआ चावल है वो डाल दें। अच्छे से इसको फैला दें और दबा दें ताकि एक दूसरे के ऊपर दम की तरह वो फिक्स हो जाए। तो इस तरह से अच्छे से स्पून की मदद से हल्का सा उसे दबा दें। अब दोबारा से आप इस पर धनिया डालें और एक दो चम्मच घी का डालें और जो बचा हुआ हमारा आधा दूध है वो आधा कप दूध भी हम इसमें डाल देंगे। अब बचे हुए प्याज जो फ्राई किए हुए हैं वो भी हम डाल देंगे। तो इस तरह से हमारी जो लेयर्स है वो पूरी हो चुकी है। अब हमें इसे दम देना है तो हम इसे अच्छे से टाइट ढक्कन से ढक देते हैं और पाँच मिनट के लिए धीमी आंच पे पकने देते हैं। पाँच मिनट के लिए हम इसे दम देंगे, थोड़ा टाइट ढक्कन लगा के रखिएगा। अब हम इसे पाँच मिनट हो चुके हैं तो अब ओपन करिए। और देखिए दोस्तों, हमारी बिरयानी बिल्कुल तैयार है, बहुत ही टेस्टी बनी है, बहुत फ्लेवर वाली बिरयानी है। आप एक बार इसे ज़रूर बना के देखें, हर तरह का इसमें फ्लेवर है, हर तरह का टेस्ट और बहुत ही सुपर्ब लगेगी आपको। तो I am sure कि आपको बहुत पसंद आने वाली है। तो दोस्तों, एक बार आप ज़रूर बना के ट्राई करें।